आप ये वीडियो देख रहे हैं, शायद आपको या आपके किसी परिवार जन को COVID-19 का इंफेक्शन हुआ है और उसे हॉम क्वारंटाइन एडवाईज किया गया है Ministry of Health, Government of India की गाइडलाइन के हिसाब से, जो mild COVID-19 के पेशेंट्स हैं, उनको घर पर ही treatment लेने से ठीक हो सकते हैं इसलिए मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी जो घर पर आपका ख्याल रखने में मददगार होंगे आपके डॉक्टर आपको दवाई प्रिस्क्राइब करेंगे, जिससे symptoms manage हो जाएंगे और ठीक होने में फाइदा होगा हम इस समय कुछ और aspects पर बात करेंगे, जिससे आपकी recovery अच्छी और speedy हो सकती है होम कारिंटाइन में अपना ख्याल रखते हुए कुछ बातों का ख्याल रखें सबसे महतवपूरण है कि एक daily routine अपना बनाए रखें समय पर उठें, सनान करें, थोड़ा घूमे फिरें और समय पर खाना खाएं एक routine बने रहने से उदासिंता नहीं होगी और इससे आपका शरीर और आपका मन दोनों ही fresh महसूस करेगा दूसरा important बात है, खाने का ध्यान रखेंगा एक balanced diet recovery के लिए बहुत जरूरी है कुछ चीजों का ध्यान रखें कि खाना संतुलित होना चाहिए, easy to digest होना चाहिए बहुत ज़्यादा तली हुई चीजें या मसालेदार चीजें या बहुत icy cold चीजें ना खाएं जो आपके गले को irritate कर सकती है समय समय पर थोड़ा गुनगुना पानी पीते रहिए चाय, सूप, गरम दूद, हल्दी, तुलसी इस तरह की चीजों का सेवन करने से आपको अच्छा भी लगेगा और आपके recovery भी जल्दी होगी जब आप आराम कर रहे हों तो एक बात का खास ख्याल रखें कि आप बहुत देर तक अपने कमर के बल पर ना सोई रहें हम जानते हैं हमारे फेफ़रों का जो maximum हिस्सा है वो हमारी कमर की तरफ होता है तो शरीर में ओधा लेटना या टमी पर लेटने की वज़ए से आपके lungs ज़्यादा expand होंगे और रेस्ट करते टाइम इस बात का ध्यान रखें कि आप बीच बीच में अपने पेट केबल सोएं और डीप ब्रीधिंग एक्सराइज़ भी करें पर यहां important बात ध्यान रखने की यह है कि खाना खाने के तुरंट बाद आप पेट केबल लेटें अपने फेफ़रों को सही रूप से सुचारू रखने के लिए और infection का असर कम करने के लिए डीप ब्रीधिंग एक्सराइज़ करें डीप ब्रीधिंग एक्सराइज आप नयाप भी कर सकते हैं बलून की मदद से भी कर सकते हैं बिमारी की वज़े से गले में हो सकता है थोड़ी सी खराश महसूस हो या दर्द महसूस हो उससे रहात पाने के लिए और वाइरस का लोड कम करने के लिए नमकीन पानी के गरारे दिन में तीन बार खाना खाने के बाद करें या बीटादीन के गरारे करें बीटादीन एक तरह से एंटी बैक्टीरियल भी है और एंटी वाइरल भी है इससे गले में वाइरल लोड कम होता है और बीटादीन गारगल्स प्रिपेर करने के लिए एक पोर्शन बीटादीन और तीन पोर्शन पानी को मिलाकर एक मिनट तक गारगल्स करें इससे आपके ग होने के लिए मन के positive होने का बहुत important role रहता है घर पर रहते हुए आप ज्यादा negative खबरें ना सुनें ना ही COVID-19 के बारे में हो रही deaths या उससे related बुरी के बारे में पढ़ें बहतर रहेगा आप अच्छे अच्छी किताबें पढ़ें चोटी-चोटी गेम्स खेल सकते हैं पहलियां खेल बुझा सकते हैं या आप कोई कार्ड गेम खेल सकते हैं घर पे बैठे हुए अपने परिवार जनों से फोन या वीडियो चैट के द्वारा connect हो ये इससे आपके recovery में बहुत फाइदा होगा आपने सुना है मन के हारे हार है मन के जीते-जीत है घर पर अपनी सेहत को मॉनिटर करने के लिए आपको कुछ अगर बहतर है आपके पास एक के छोटा इसको पल्स ऑक्सिमिटर बोलते हैं यह आपके शेलीर में oxygen की मात्रा और पल्स रेट चेक करने के काम आता है यह थर्मामीटर है नॉर्मल यह infrared थर्मामीटर है अगर आपके पास है तो सही है और ब्लड प्रेशर नापने की मशीन अ अज के चैक करना है और उसका एक रिकॉर्ड मेंटेन करना है ताकि आप डॉक्तल को या नर्स जो आपकी सहत को बानितर कर रहे हैं पधे उनके लिए हो सके और जब अच्छे से वे फॉंग आने लगे उस टाइम की रीडिंग को लीजिए ना कि शुरुवात की रीडिंग को तो नॉर्मली हमारी oxygen रहती है 95 से 100 परसंट तक अगर oxygen saturation 95 के कम है सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो ये इंडिकेशन है कि आपको डॉक्टरी सलाह लेनी चाहिए आपको अपने डॉक्टर से कनेक्ट होना चाहिए या फॉस्पिटल जाना चाहिए एक और भी बहतर तरीका है इसको और अच्छे से जाचने के लिए कि आप oxygen saturation 5 या 6 मिनिट की वॉक के बाद चेक करें इससे आपकी शरीर में अगर थोड़े से भी बिमारी के लक्षन बढ़ रहे हैं तो उसका समय रहते पता चल जाएगा इसको हम कहते हैं 5 और 6 मिनिट वॉक के बाद oxygen saturation चेक करना जो कि resting oxygen saturation से बहतर रहती है घर में आपका जब ख्याल हो रहा है कुछ बातों का ध्यान रखें जिनको हम warning science कहते हैं जैसे अगर आपका temperature 101 के उपर लगातार तीन दिन से चल रहा है और paracetamol आदी लेने से कम नहीं हो रहा है systolic blood pressure का 80 mm of mercury से कम होना अगर आपका respiratory rate 25 के उपर है अगर आपकी pulse oximetry में oxygen saturation 95 के नीचे है पेट में बहुत तेज दर्द हो रहा है बलगम में खून आ रहा है confusion हो रहा है या ठीक से खान नहीं पा रहे है या कोई भी ऐसी नई चीज जो आपको परिशान कर रही है आप डॉक्टर से physically जाके या वीडियो कंसल्टेशन के सहारे सलाह ज़रूर ले लीजिए home quarantine करते समय क्या आप ना करें पहली बात तो ये है कि आप अपना घर या कमरा ना छोड़ें अंटिल अनलेस ये medical reason से जरूरी ना हो spit ना करें मास्क पहने रखें अगर आप बाहर जा रहे हैं या आपके कमरे में कोई आ रहा है तो इससे दूसरे को infection होने का खत्रा बिलकुल minimal हो जाएगा अपने कपड़े, तौलिया, टोथ ब्रश, खाने के बरतन शेयर ना करें और जब तक डॉक्टर की सलाह ना हो, हॉम क्वारंटाइन को खतम ना करें मुश्किल वक्त में जो चुनोतियां होती हैं वो हमें और स्ट्रॉंग करती हैं कॉविड-19 का infection भी एक ऐसी ही चुनोती है और इस पर हम जरूर विजे पाएंगे और स्ट्रॉंगर होकर बाहर निकलेंगे Stay fit, stay healthy